जो हमारा पहला स्टॉक होने वाला है उसका नाम है H D F C life insurance. जब से नया बजट आया है उसमें न्यू रिजीम की बात की गई है, तब से जो लाइफ इंश्योरेंस सेगमेंट है उसको काफ़ी ज़्यादा हिट मिल गया है कि भाई अब सारे के सारे सेक्शन हटा दिए गए हैं, कौन इसको खरीदेगा कौन इस पर नहीं खरीदेगा। मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई थी इनिशियल लेवल पे कि कोई मेजर फर्क नहीं पड़ने वाला। जो भी बजट का इंपैक्ट होता है वो आपको थोड़े टाइम तक देखने को ज़रूर मिल सकता है, लेकिन जो फंडामेंटली अच्छी कंपनी है वहाँ पे आपको रिकवरी देखने को मिलेगी। और आप यहाँ पे देखो ग्रीन कैंडल आपको दिख रही है, करीब करीब पाँच परसेंट के आसपास ही ये कंपनी आज आपको अब देखने को मिल रही है, क्योंकि जो फंडामेंटल है वो कंपनी के बहुत ज़्यादा शानदार है। एच डी एफ सी इसको बैक करता है, तो ऐसा भी नहीं कि ओवरनाइट बंद हो जाएगी कंपनी। दूसरी चीज़, अगर आप लॉजिकली देखते हो तो ऑब्वियसली ठीक है कि भाई आपको टैक्स सेविंग के लिए मिलता था, पहले लोग इसके ऊपर ध्यान देते थे, लेकिन अगर आप लॉजिकली देखोगे कोविड के बाद से लोग ज़्यादा अवेयर हो चुके हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं जिन्होंने इंश्योरेंस नहीं करवाया था वो काफ़ी ज़्यादा फंस चुके थे। तो अब क्या है कि नॉर्मली लोग अवेयर हो रहे हैं और स्लोली स्टेडीली ग्रो हो रही है कंपनी। अगर आप यूएस की मार्केट देखोगे तो सबके पास इंश्योरेंस होता है, क्योंकि जो हॉस्पिटलाइजेशन का खर्चा है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। ठीक है, अगर आप इंडिया का देखते हो तो फोर परसेंट से इंक्रीज होता है, जैसे नॉर्मल इन्फ्लेशन सात परसेंट से होता है, हॉस्पिटलाइजेशन इंडिया के अंदर फोर्टीन परसेंट से ग्रो हो रहा है हर साल के बेसिस पे। तो आज नहीं तो कल नॉर्मली लोगों को पता चल जाएगा, सारे के सारे इंश्योरेंस लेने ही वाले हैं। तो देखो बजट दो या मत दो, लॉजिकली ये प्रोडक्ट लोग खरीदेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि आप दस लाख रुपए सेव कर लोगे उसके बावजूद कहीं ना कहीं एक बीमारी होती है तो दस से बीस लाख रुपए का खर्चा आपको आसानी से आता हुआ दिख जाएगा। धीरे धीरे इंडिया एजुकेट हो रहा है तो ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। तो इसी वजह से अगर आप इंश्योरेंस कंपनी को शॉर्ट टर्म के लिए देखते हो, मैंने उस समय भी बोला था शॉर्ट टर्म में हो सकता है आपको पेन दिखे, हो सकता है बहुत ज़्यादा रिटर्न ना दिखे, बट अगर आपको एक नेक्स्ट Multibagger सेक्टर चाहिए इंडिया के अंदर तो वो इंश्योरेंस कंपनी होने वाली है। जैसे जैसे इंडिया के पास पैसा बढ़ेगा वैसे वैसे चीज़ें कहीं ना कहीं मोबिलाइज हो जाएंगी। और इंश्योरेंस सेक्टर के बारे में जब से यूट्यूब आया बहुत ज़्यादा लोग डिस्कस भी कर रहे हैं कि ये सेक्टर ग्रो होना चाहिए। दूसरी चीज़ जो इसका प्रोडक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा स्टिकीनेस के साथ आता है। मतलब जैसे मेरे को याद है मैंने अपना पहला इंश्योरेंस जब कराया था और टर्म इंश्योरेंस जब कराया था, एक बार कराने के बाद मैं हमेशा शिद्दत से उसकी प्रीमियम देता था। इसके पीछे जो मेन रीजन था कि अगर आप देखोगे जब भी प्रीमियम आप पे करते हो तो सबसे पहले अगर आप ओल्ड हो या आपके पास कोई एग्जिस्टिंग बीमारी है तो तीन साल तक तो वो कवर ही नहीं करते हैं। ठीक है, वहां पे होल्डिंग पीरियड होता है। अब आपने तीन साल तक एक इंश्योरेंस को चला लिया, अब जो भी आपकी बीमारियां हों सब कवर होने लग गई हैं इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू। तो अब आप क्या करोगे, आप उस कंपनी को बंद नहीं करवाओगे, मतलब उस एक इंश्योरेंस को कम बंद नहीं करवाने वाले, चाहे उसका प्रीमियम पहले पाँच हज़ार था अब दस हज़ार हो चुका है। जैसे लास्ट ईयर फिफ्टी परसेंट के आसपास प्रीमियम बढ़ गया है, मुझे याद है मेरा आठ हज़ार के आसपास जाता था, अब बारह हज़ार के आसपास जाता है। तो ये प्रोडक्ट स्टिकीनेस है कि अगर आप एक बार घुस गए इंश्योरेंस कंपनी के अंदर तो आप उसके साथ ही रहोगे।
ये एक मेजर प्लस पॉइंट है इंश्योरेंस कंपनी के साथ। तो ये एक सेक्टर है जो मुझे लगता है आने वाले टाइम पे बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो करने वाला है। ऑब्वियसली गवर्नमेंट के जो भी रूल्स हैं उससे थोड़ा इंपैक्ट हो सकता है शॉर्ट टर्म में, लेकिन लॉन्ग टर्म में सबको समझ आ जाएगा कि इंश्योरेंस कितना इंपॉर्टेंट है। तो इसी वजह से अगर आप देखोगे वापस से ग्रीन कैंडल हुई है, क्योंकि ये काफी ज्यादा पिटा हुआ सेक्टर कहीं ना कहीं आप मान सकते हो कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा पिट गया था, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लेम आ चुके थे। तो यहीं पे आपको रिकवरी देखने को मिली है। अगर आपका शॉर्ट टर्म का विजन है, पोजीशन बिल्डिंग के लिए अच्छा ऑप्शन आपको दिख रहा है, क्योंकि जिसका मेजर सपोर्ट हुआ करता था इनिशियल लेवल पे, जो कि था पाँच सौ बीस रुपए, पाँच सौ तीस रुपए के आसपास, इसने उसको भी तोड़ करके नीचे चला गया है और अब इसका वही एक मेजर रेजिस्टेंट बन जाएगा पाँच सौ बीस रुपए के आसपास। मुझे लगता है कि एक आधी बार ये जरूर टच करके नीचे आने की कोशिश करेगा, क्योंकि यहाँ पे सेंटिमेंट खराब हो गए हैं तो ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही होगी। लेकिन जिस दिन ये पाँच सौ बीस रुपए को तोड़ेगा उस दिन आपको बहुत आसानी से छह सौ ग्यारह रुपए के आसपास आ सकता है। अगर आप देखोगे यही एक यही एक इसका मेजर कंसोलिडेशन जोन बन जाता है। तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है आपको, शायद आपको आगे चल करके नहीं मिलेगी। इंश्योरेंस सेक्टर ग्रोथ सेक्टर माना जाता है। अगर आप यूएस को देखोगे वहां पे ऑलमोस्ट काफी अच्छे तरीके से पेनिट्रेट हो चुका है, हर किसी के पास एक इंश्योरेंस होता है, चाहे आप मूवीज में देखोगे तो ही पता चल जाएगा। इंडिया के अंदर धीरे धीरे ग्रो होना शुरू हो चुका है ये सेक्टर और आने वाले टाइम पे ग्रो होगा। अगर आप आरएसआई देखोगे थर्टी, थर्टी पॉइंट नाइनटीन के आरएसआई पे कंपनी ट्रेड कर रही है। इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हो ताकि आपको जल्दी से जल्दी ऐसे सेक्टर के बारे में पता चले जो ग्रोथ होने वाली है जहां पे बहुत तेजी से। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने अगले स्टॉक की साइड। अब जो हमारा अगला स्टॉक होने वाला है उसका नाम है ब्लू स्टार। हम सबने देखा ही होगा, हम सबने कभी एसी या फिर कुछ और यूज किया होगा। और एक यहाँ पे आप देखो एक ग्रीन अपरन आपको देखने को मिला, मतलब ब्रेकआउट देखने को मिला। काफी अंडर वैल्यूड सेक्टर है ये, कंज्यूमर ड्यूरेबल का सेक्टर काफी ज्यादा अंडर वैल्यूड है। यहाँ पे दो मेजर तरीके की कंपनियां काम करती हैं। एक कंपनी होती है जो लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास को टारगेट करती है, दूसरी होती है जो अपर मिडिल क्लास और एलिट लेवल के लोगों को टारगेट करती है। अगर आप लोअर मिडिल क्लास वाले सेक्टर को देखते हो तो यहाँ पे आपको दिखेगा वर्लपूल, ठीक है, यहाँ पे आपको दिखेगा वोल्टास। ये ज्यादातर केसेस में लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास को टारगेट करते हैं। जो ब्लू स्टार है ये अपर मिडिल क्लास और एलिट क्लास के लोगों को टारगेट करता हुआ दिखेगा। ब्लू स्टार हो गया, डेकिन हो गई, यहाँ पे ये ज्यादा चीजें बिकती हैं। ठीक है, अगर आप देखते हो जो अंडर वैल्यूड स्टॉक है वो कौन से आपको देखने को मिल रहे हैं इस समय पे, वो देखने को मिलेंगे लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास वालों को। कोविड की वजह से जो उनकी इनकम कम हुई थी अभी तक रिकवर नहीं कर पाई है, इसी वजह से जो स्टॉक है वो आपको नीचे आता हुआ दिखेगा। लेकिन जहां पर आप देखोगे जो अपर मिडिल क्लास है वहां पे ग्रोथ देखने को मिल रही है। अपर मिडिल क्लास के पास आज भी अच्छा पैसा है और वो अभी भी चीजों को खरीद रहे हैं, वो अभी भी चीजों को कंज्यूम कर रहे हैं, इसलिए कंज्यूमर ड्यूरेबल आपको ग्रोथ होते हुए दिख रहा है। मैंने इसके ऊपर काफी बार वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है इस सेक्टर के ऊपर भी, अगर आपने बनाई हुई तो आपने ये जो ब्रेकआउट मिला इसे ये जरूर लिया होगा। अब बात करते हैं यहाँ पे अगर हमने अब तक नहीं खरीदा है क्या करना है, और हमने खरीदा हुआ है तो क्या करना है। खरीदा हुआ है तो आप एसआईपी फॉर्मेट के अंदर मेरा सजेशन रहेगा इन्वेस्ट करो, कम से कम अपने पोर्टफोलियो का दो से तीन परसेंट के आसपास हिस्सा इस आ, एक सेक्टर को जरूर देना चाहिए, इस एक कंपनी को जरूर देना चाहिए।
अभी अगर आपने इन्वेस्ट नहीं करा है तो आप कोशिश कर सकते हो सपोर्ट के आसपास आने दो, जो कि होने वाला है आपका बारह सौ पिचासी रुपए के आसपास। ये मैंने कैसे बोला कि यही हो सकता है। देखो अगर आप देखोगे अप ट्रेंड कैसे आप नाप सकते हो, ये देखो ये एक नया, एक नया और एक नया, मतलब जो भी इसका पहला सपोर्ट था उस पर टच करके एक नया रेजिस्टेंट बना करके एक नया सपोर्ट बनाता है। This is called up trend वाली मार्केट या अप ट्रेंड वाला स्टॉक। और ये स्टॉक अप ट्रेंड के अंदर है। मेरा सजेशन रहेगा इसके अंदर पोजीशन अगर आपको बनानी है तो ये सही टाइम हो सकता है, क्योंकि ग्रोथ सेक्टर है और कंज्यूमर ड्यूरेबल इतना ज़्यादा पिटने के बावजूद ब्लू स्टार काफी अच्छे तरीके से ग्रो कर पा रहा है। इसका मतलब ये जो रेवेन्यू है काफी अच्छे तरीके से ग्रो कर पा रहे हैं। ये स्टॉक भी आपकी पोर्टफोलियो में होना चाहिए। अगर आप देखोगे आरएसआई चल रही है seventy six point three zero के आसपास की, आपने पहले लिया हुआ तो अच्छा खासा पोर्टफोलियो में होगा आपके, अभी तक नहीं लिया तो एटलीस्ट सपोर्ट पे आ जाने दो, तो तभी आपको इसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। तो ये था हमारा सेकंड स्टॉक। जो हमारा थर्ड स्टॉक होने वाला है उसका नाम है एवेन्यू सुपरमार्ट। इसके बारे में भी हमने रिसेंटली काफी ज्यादा वीडियोस बनाई हैं। हम यहाँ पे देखो रिकवरी दिख रही है। जब मैं बोल रहा हूँ वीडियोस बनाई है, इसके पीछे रीजन ये है हम ज्यादातर उन stocks को रखते हैं जो उस समय पे अच्छे वैल्यूएशन पे होते हैं, आपके रिटर्न भी वहीं ज्यादा बनेंगे जो कंपनी वैल्यूएशन पे अच्छी आ जाती है। ऑब्वियसली अगर आप डीमार्ट की बात करोगे, प्रीमियम वैल्यूएशन अभी भी इनके पास 95 के आसपास की देखने को मिलती है। जो डीमार्ट है उसके जो शेयर्स हैं वो बहुत ज्यादा लिक्विडेट नहीं है, 75% के आसपास आपको दमानी के आसपास, दमानी जी के पास देखने को मिलेंगे। उसके बाद एफ I I D I के पास भी आपके पास अच्छी होल्डिंग है। तो जो पब्लिक के पास फ्लोट होती है होल्डिंग वो करीब करीब 6 से 9% के बीच में रहती है जर्नल केसेस के अंदर। तो जो मेनली बेचते हैं और खरीदते हैं वो कौन है? वो पब्लिक खरीदते बेचते हैं, क्योंकि एफ I I बेचता है तो डी I खरीद लेता है। तो यही एक रीजन है, ये जो कंपनी है आपको किसी भी बैड सिचुएशन में भी आपको 3200 के आसपास ही आते हुए दिखी है, जहां पे इनके रेवेन्यू तक कम हो गए थे, उससे ज्यादा नीचे कंपनी नहीं करी है। अब आप देखते हो कि यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल देखने को मिली है, एक कंसोलिडेशन भी आपको देखने को मिला है, जो कि आप देखोगे यहाँ पर देखने को मिला था। उसके बाद क्या हुआ था, थोड़े टाइम के बाद ही यहाँ पे एक ब्रेकआउट मिला, वापस से 4000 वाला एक सपोर्ट है, यहाँ पे कंपनी आते दिखती है, उसके बाद एक अपट्रेंड देती है नॉर्मली। ये इसका नॉर्मल ट्रेंड रहा है लास्ट डेढ़ साल से। मुझे ये लगता है इस समय पे ये कंपनी आपके वॉच लिस्ट में जरूर होनी चाहिए। I know ज्यादातर लोगों के पास ऑलरेडी डीमार्ट होगा, मुझे इस पे ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, इसका बिजनेस मॉडल सबको क्लियर है। लेकिन मैं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, ये जो कंपनी है ये लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी, क्योंकि जो मेजर रिटेल चेन वाले स्टोर्स होते हैं या जो मेजर जो मेजर रिटेल जो मेजर रिटेल चेन वाली कंपनियां हैं वो बहुत ही रेयर देखने को मिलेंगी, और जिनका बिजनेस मॉडल भी प्रूवन है उनमें से सबसे बड़ी कंपनी आपको डीमार्ट देखने को मिल रही है, जिसने अपना बिजनेस मॉडल प्रूव करा हुआ है, और यही एक प्लस पॉइंट आ जाता है इसके साथ। ऑब्वियसली ऑनलाइन की जो दिक्कत है कि अभी ऑनलाइन में इतने ज्यादा ग्रो नहीं कर पा रहे, वहां पे कैश बंद हो रहा है, अपैरल वाला बिजनेस में ओपीएम के में, ठीक है, ये हर एक बिजनेस के साथ है, रिटेल के साथ अभी ये स्ट्रगल चल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये फिगर आउट कर लेंगे, क्योंकि बैकिंग अच्छी है, ज्यादातर लोगों के पास अच्छी है, लेकिन दमानी जी के पास खुद का पैसा है, तो मुझे लगता है यहाँ पे ये भी चीजें ब्रेकआउट कर लेंगे, ये चीजें फिगर आउट कर लेंगे कि कैसे काम करनी चाहिए। मुझे लगता है अगर आपका लॉन्ग टर्म का विजन है तो ये आपको बहुत शानदार रिटर्न बना करके देगा। अभी भी आपको 35% के आसपास के डिस्काउंट पे देखने को मिल रही है स्टॉक।
मेरे पोर्टफोलियो में मैंने दोबारा से इसको एग्रीगेट करना शुरू कर दिया है। मैं बहुत ही ज़्यादा डाल दूँ तो पाँच से सात परसेंट के आसपास अपने पोर्टफोलियो का रख लेता हूँ किसी के स्टॉक के अंदर। तो अगर आप मेरे से पूछोगे कौन से वो स्टॉक हैं, एवेन्यू सुपरमार्ट, बजाज फाइनेंस, ये मेरे दो ऐसे स्टॉक हैं जो जो सबसे ज़्यादा है मेरे पोर्टफोलियो के अंदर इस समय पे। हो सकता है ज़्यादा लोग बोलेंगे यार बहुत ज़्यादा पैसा है इसके अंदर, मतलब पोर्टफोलियो का बहुत मेजर चंक है आपका इसके अंदर, लेकिन इसके फंडामेंटल वाइज बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, इसके रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, ओपीएम भी एक डिसेंट लेवल पे कैरी ऑन करता है। और मुझे लगेगा कि हाँ भाई अब इसमें कोई दिक्कत आ रही है, मैं बिना दो चीज़ सोचे यहाँ पे सेल बटन दबा दूंगा, मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी मुझे काफ़ी सही लग रहा है, आरएसआई भी 36 के आसपास है, मतलब फियर जोन के अंदर है। मुझे लगता है बहुत जल्दी यहाँ पे रिकवरी देखने को मिलेगी, तो इसलिए ये पोजीशन मैंने बिल्ड करनी शुरू कर दी है। अब जो हमारा अगला स्टॉक होने वाला है उसका नाम है टाइटन कंपनी। अगर आप देखोगे अच्छे सपोर्ट के आसपास देखी थी, उसके बाद यहाँ पे आपको एक बड़ा ग्रीन कैंडल छह सात परसेंट का आप, उसके बाद वापस से कंसोलिडेशन देखने को मिल रही है। क्या करना चाहिए हमें? देखो अगर एक और ग्रीन कैंडल आए तो वापस से ये कंपनी अप ट्रेंड में जा चुकी है, जैसे यहाँ से रिकवरी दिखी थी वैसे ही चली जाएगी। लेकिन मुझे लगता है ये एक बार आपको दोबारा आते हुए दिखेगी दो हज़ार तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास, एटलीस्ट यहाँ तक तो आपको देखने को मिलनी चाहिए ये कंपनी, तभी हम जाकर के इसके अंदर पोजीशन बिल्ड करेंगे अगर हमें नई पोजीशन बिल्ड करनी है। अगर आपने नीचे खरीदा हुआ है, करीब करीब मान लो उन्नीस सौ रुपए के आसपास आपने पहले खरीदा हुआ है, तो क्या करना चाहिए? मेरे को लगता है यहाँ पे पोजीशन बिल्ड करने का अच्छा अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है कि बहुत ही कम चांसेस हैं कि ये वापस से आपको उन्नीस सौ रुपए के आसपास आते हुए दिखे, लेकिन अगर आते हुए दिख गई तो भी कोई मेजर दिक्कत नहीं होने वाली। एसआईपी वाली कंपनी है ये, अगर आपका पाँच से सात साल का विजन है, ये कंपनी आपको बहुत ही शानदार रिटर्न देने वाली है। लग्जरी जो ग्रोथ है, जो लग्ज-, जो लग्जरी सेगमेंट की ग्रोथ है वो हम सबको पता है इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा तेजी से होने वाली है। जो बजट है वो भी इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है कि ज़्यादातर लोगों के पास एक्स्ट्रा पैसा बचे, वो ज़्यादा सेविंग की साइड ना जाए। आपके पास कैश बचेगा ना तो आप कितने भी अच्छे बंदे हो, कितने भी तगड़े बंदे हो, आप कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा खर्चा कर दोगे। बीवी होगी, गर्लफ्रेंड होगी, तो आपको उनको चीज़ें दिला दोगे। इसी वजह से टाइटन आपके पास होना चाहिए। काफ़ी वेल नोन ब्रांड है, टा-, अ, टाटास की बैक आपको देखने को मिलती है, काफ़ी क्लीन मैनेजमेंट के साथ कंपनी आती है, काफ़ी फंडामेंटल बैलेंस शीट इनके पास आपको देखने को मिलेगी। अगर आप आरएसआई देखोगे 54.18 की आरएसआई दिख रही है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है। नेक्स्ट जो ग्रोथ होने वाली है वो पाँच साल के अंदर होने वाली है, उसके बाद ये बहुत टॉप लेवल की कंपनी बन जाएगी, इसलिए आपके पोर्टफोलियो में जरूर होनी चाहिए ये वाली कंपनी भी। इस तरीके की वीडियोस पसंद है जो शॉर्ट में एनालिसिस करते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हम रेगुलर वीडियो लेके आने की कोशिश करते हैं। आने वाले टाइम में आज ही हम दो वीडियो और प्लान कर रहे हैं जो कि हम पब्लिश करने वाले हैं, तो अगर आपको लेटेस्ट चीजें जाननी जरूरी है तो सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। Thank you so much for watching this video. Tata bye bye, signing off.